Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं डॉक्टर नम्रता। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करूंगी energy के बारे में। energy यानी कि ऊर्जा। दोस्तों, ऊर्जा हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। दोस्तों, चाहे कितना भी छोटा काम हो या फिर कोई बड़ा काम हो, दोस्तों हर तरह के काम को करने में हमको ऊर्जा की ज़रूरत होती है। हमारी डेली लाइफ एक्टिविटीज़ के लिए, हमारे पूरे दिनचर्या के लिए ऊर्जा का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन दोस्तों, आजकल जिस तरीके की हमारी लाइफस्टाइल हो गई है, जिस तरीके का हमारा रूटीन हो गया है, दोस्तों उसकी वजह से हमारे शरीर में ऊर्जा की कमी होने लग गई है। लोग low energy फील करते हैं, दिन भर थका थका हुआ सा महसूस करते हैं, किसी भी काम को करने में मन नहीं लगता है। तो दोस्तों, अगर आपके अंदर इस तरीके के लक्षण मिल रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा थकान लगती है, आप बहुत ज़्यादा थका थका महसूस करते हैं, किसी भी कार्य में आपका मन नहीं लगता है, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करूंगी low energy के बारे में। low energy के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, इसके किस तरीके के लक्षण हमको अपने शरीर में देखने को मिल सकते हैं, और दोस्तों low energy को ठीक करने के लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में मैं डिस्कस करूंगी। दोस्तों, आज मैं आप सभी से कुछ होम्योपैथिक मदर टिंचर के कॉम्बिनेशन के बारे में डिस्कस करूंगी, जिसको यदि आप अगर इस्तेमाल करें तो आप अपने शरीर में ऊर्जा का संचार कर सकते हैं, आप बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक हो सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें और मेरे साथ बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए बात कर लेते हैं energy यानी कि ऊर्जा के बारे में। दोस्तों, हमारे शरीर में ऊर्जा का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों ये जो energy होती है इसकी वजह से हम अपनी डेली लाइफ एक्टिविटीज़ करते हैं। हम हमारी जो डेली रूटीन होती है, जो हमारी दिनचर्या होती है, उसके लिए हमको energy की ज़रूरत होती है। और दोस्तों साथ ही जो हमारे ऑर्गन्स होते हैं, जो हमारे वाइटल ऑर्गन, उनको भी काम करने के लिए energy की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों लेकिन आजकल की जैसी हमारी लाइफस्टाइल हो गई है, उसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा low energy फील करते हैं। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं low energy के पीछे क्या-क्या कारण हो सकते हैं। नंबर वन कारण रहेगा, वो रहेगा लैक ऑफ न्यूट्रिशन। दोस्तों अगर हमारी डाइट में प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं है, हमारे डाइट में न्यूट्रिशन की कमी है, पोषक तत्व तो हम प्रॉपर नहीं ले पा रहे हैं, जैसे कि हमारी डाइट में मिनरल्स नहीं है, विटामिन्स नहीं है, प्रोटीन की कमी है, तो दोस्तों इन तो दोस्तों लैक ऑफ न्यूट्रिशन की वजह से भी हमको low energy महसूस हो सकती है, क्योंकि दोस्तों जो हमारी energy होती है वो खाने से ही हमको मिलती है। तो अगर हम प्रॉपर खाना सही से नहीं खा रहे हैं, या फिर हम लंच स्किप कर देते हैं, या फिर ब्रेकफास्ट नहीं ले रहे हैं, या फिर अगर हम बहुत उल्टा सीधा खा रहे हैं, बाहर का खाना ज़्यादा खाते हैं, तो दोस्तों हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी होने लग जाती है। तो दोस्तों उसकी वजह से भी हमको energy कम महसूस होती है। उसका दोस्तों सेकंड रीज़न रहेगा लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटीज़। दोस्तों अगर हमारी लाइफस्टाइल सीडेंटरी है, हम लगातार एक ही जगह पर बैठे रहते हैं, घंटों एक ही जगह पर बैठे बैठे काम करते हैं, घंटों हम लैपटॉप चलाते हैं या फ़ोन चलाते हैं या फिर हम अपना ऑफिस में ही कोई काम कर रहे होते हैं या फिर हम घर पर होते हैं तो लेटे रहते हैं, हमारी एक्टिविटीज़ बिल्कुल भी नहीं है, हम एक्सरसाइज नहीं करते। दोस्तों उस कंडीशन में भी हम हमको low energy महसूस हो सकती है, क्योंकि दोस्तों तो दोस्तों एक ये रीज़न हो सकता है। उसका दोस्तों थर्ड रीज़न होता है दोस्तों कुछ बीमारियां होती हैं जैसे कि थायराइड और डायबिटीज़। दोस्तों जो थायराइड के पेशेंट होते हैं या फिर डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर भी low energy महसूस हो सकती है। कुछ मेडिकेशंस होते हैं जैसे कि एंटी डिप्रेशन ड्रग जिनकी चल रही होती है उनको भी low energy महसूस हो सकती है, या फिर कि जो डिप्रेशन के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर भी low energy महसूस हो सकती है। उसका दोस्तों जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता तनाव करते हैं तो उनको भी low energy महसूस हो सकती है। और दोस्तों जो लोग बहुत ज़्यादा फिजिकली वर्क करते हैं, हैवी वर्कआउट करते हैं, घर के काम बहुत ज़्यादा करते हैं, तो दोस्तों उनको भी low energy महसूस हो सकती है। उसके दोस्तों नेक्स्ट रीज़न रहेगा जिन लोगों को रात में नींद प्रॉपर नहीं आती, जिनकी नींद इंटरप्टिव रहती है, साउंड स्लीप नहीं आती दोस्तों, तो उनके अंदर भी low energy महसूस हो सकती है। दोस्तों उसका दोस्तों आजकल जैसे हमारी लाइफस्टाइल हो गई कि हम नाइट वॉचिंग करते हैं, रात में देर तक जगते हैं, फ़ोन लगातार चलाते हैं, मोबाइल चलाते हैं, लैपटॉप की स्क्रीन पर काम करते हैं, तो दोस्तों एक ये रीज़न हो सकता है कि हमको low energy महसूस हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ रीज़न थे जिसकी वजह से हमारे शरीर में low energy महसूस हो सकती है। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं low energy के कैसे लक्षण हमको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा सामान्य से लक्षण होते हैं, जैसे कि हमको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होगी, हम दिन भर बहुत ज़्यादा थका थका महसूस करेंगे, बहुत जल्दी थक जाएंगे, हमको बहुत ज़्यादा सुस्ती लगेगी, बहुत ज़्यादा डल सा हम फील करेंगे, हमारे अंदर energy की कमी रहेगी, हमारा किसी भी काम को करने में मन नहीं करेगा, अगर हम काम करेंगे तो हम बहुत जल्दी थक जाएंगे। और दोस्तों उसके बाद भी हमको नींद प्रॉपर नहीं आएगी, हमारे अंदर कंसंट्रेशन की कमी होने लग जाएगी, हमारे अंदर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आने लग जाएगा। उसका धीरे धीरे दोस्तों ये कंडीशन अगर आगे बढ़ती है तो उस कंडीशन में हमको डिप्रेशन भी होने लग जाता है, पेशेंट इरिटेबल हो सकता है, चिड़चिड़ा हो सकता है। तो दोस्तों इस तरीके के लक्षण हमको low energy में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों ये थे low energy के लक्षण। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं homeopathic मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों आज मैं आप सभी से दो मदर टिंचर के कॉम्बिनेशन के बारे में डिस्कस करूंगी जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, हमारे शरीर के energy लेवल को बूस्टअप करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। तो दोस्तों इसमें नंबर वन मदर टिंचर रहेगा Avena Sativa और दोस्तों नंबर टू मदर टिंचर रहेगा Ginseng। तो दोस्तों दोनों ही बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, हमारे लिए एक तरीके का energy बूस्टर्स होते हैं। दोस्तों Avena sativa homeopathic medicine system की बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है, जनरल weakness के लिए बहुत ही अच्छी कारगर दवा होती है। दोस्तों इसका जो इंडिकेशन होता है दोस्तों ये मेंटल एक्सर्शन साथ के साथ ही साथ फिजिकल एक्सर्शन के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन होती है। दोस्तों इस मेडिसिन का सेवन करने से हमारी नींद इंड्यूस होती है, साथ ही साथ हमारी जनरल weakness को ये ख़त्म करती है। और दोस्तों हमारे मेमोरी का जो कंसंट्रेशन में जो कमी आ रही होती है इसको ये ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। एक प्रकार का ये energy बूस्टर होता है। और दोस्तों का सेकंड मेडिसिन रहेगी जिनसेंग। दोस्तों जिनसेंग बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है हमारी जनरल डिबिलिटी के लिए, weakness और लिथार्जी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। दोस्तों इस दवाई का सेवन करने से हमारा जो कंसंट्रेशन होता है वो इम्प्रूव करता है। साथ ही साथ दोस्तों ये हमारे स्ट्रेस और तनाव को भी दूर करती है, हमारे माइंड को शांत रखती है, मेंटल पीस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। दोस्तों इन दोनों दवाइयों के सेवन करने से आपके शरीर की जो energy होगी वो बहुत ही ज़्यादा बूस्ट कर जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों ये दोनों मेडिसिन हमारे इम्यून सिस्टम को भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करती हैं। और तो दोस्तों जनरल weakness को तो ख़त्म करती ही करती हैं, साथ ही साथ हमारी ये फिजिकल एक्सर्शन को भी कम करती हैं, हमारे स्ट्रेस को, चिंता और तनाव को भी कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं, हमारे कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करती हैं और हमारी स्लीप की क्वालिटी को भी बढ़ाती हैं। तो दोस्तों ये दोनों मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इन दोनों मेडिसिन को हमको लेना कैसे है। तो दोस्तों दोनों मेडिसिन की आपको एक कप, एक चौथाई कप पानी आपको लेना है और दोस्तों इसमें Avena Sativa की दस बूंद और जिनसेंग की दस बूंद दोनों को मिला करके आपको दिन में दिन में तीन से चार बार आपको खाना खाने के आधे घंटे पहले लेना है। दोस्तों इस मेडिसिन को आपको कम से कम एक से दो महीने तक लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों इन मेडिसिन का कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता है, इसमें किसी भी प्रकार के कोई भी स्टीरॉइड्स नहीं है। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होती हैं, नेचुरल सब्सटेंस से बनाई जाती है। तो दोस्तों इस मेडिसिन का सेवन करने से आप बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करेंगे, पहले से आपके अंदर बहुत ज़्यादा ऊर्जा का संचार आपको महसूस होगा। और साथ ही साथ दोस्तों आपका जो मेंटल स्ट्रेस है वो कम होने लग जाएगा, आपकी नींद की क्वालिटी अच्छी होने लग जाएगी, आपकी कंसंट्रेशन में जो कमी आ गई थी वो इम्प्रूव करने लग जाएगा। तो दोस्तों आप बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करेंगे। so friends आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर करें। और दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। So friends, thanks for watching, wishing all very good health.